वनिमात्रम आप देख रहे हैं नेट्वर्क टैन और मैं हूँ आपके साथ आश्यमात्यागी और भारत के रण बाकुरों ने पाकिस्तान को जो करारी मात दी थी उसे तिहास को आज याद करने का खास देन है और इस खास मौके पर पूरा देश भारते सेना के शौरे को सलाम कर रहा है तो देश की आन बान और शान कहे जाने वाले हमारे भारते सेनिकों के लिए आज जियानी 26 जुलाई का दिन बेहाद ही खास मना जाता है आज देश के करगिल युद को 22 साल पूरा हो चुके हैं और ये दिन भारते सेना के शौरे और वलिदान का प्रतीक है आज जी के दिन हमारे भारत ने देश ने पाकिस्तान पर पते हासल करते हुए करगिल युद में अपने तमाम शूर वीरों को खोया था तो चलिए आज जी के दिन बताते हैं आपको करगिल विजे दिवस से जुड़ी कुछ खास बात है इस रुपोर्ट के जरिए 26 जुलाई ये वो दिन है जब करगिल में हिंदुस्तान और पाकिस्तान की सेना आमने सामने थी और देश का गौरव कहे जाने वाले हमारे जवानों ने दुश्मनों को युद में धूल चटाई थी इस दौरान देश की तमाम जवानों ने अपने प्राणों का भी पलिदान दे दिया था दुश्मन पर विजे की दास्ता आज भी हर हंदुस्तानी की जुबान पर है देश का गौरव कहे जाने वाले हमारे भारते सेनिकों ने आज ही के दिन पाकिस्तानी सेना को अपनी बहादुरी से कारगिल में हुई लडाई के दोरान कड़ी शिकस्त दी थी भारते सेना के शौर्य और पराकरम का प्रतीक माने जाने वाले कारगिल विजे दिवस को पुरा देश 26 जुलाई को मनाता है आज जी के दिन साल 1999 में कारगिल में पाकिस्तान के साथ चली इस लडाई में भारते सेना ने पडोसी मुल्क के पसीने छुड़ा दिये थे दोनों देशों के वीच हुई ये लडाई साथ दिनों तक चली थी जिसमें हमने अपने तमाम सैनिक जवानों को भी खोया था कहा जाता है कि आज का ये दिन कारगिल विजे दिवस भारत की जीत और उन तमाम सैनिकों के सम्मान में मराया जाता है जिन्होंने अपनी जान की परवा किये बिना देश के ऊपर अपने प्रान नियोच्छावर कर दिये 22 साल पहले ही आज ही के दिन भारते सेना ने कारगिल युद्वे पाकिस्तान को करारी शिकस्त दी थी 26 जुलाई साल 1999 को भारते जाबाजों में पाकिस्तानी सैनिकों को खदेरते हुए कारगिल की पहाडियों पर तिरंगा लहराया था बता दें कि जमो कश्मीर के करगिल जिले की उची चोटियों पर बैठे पाकिस्तानी सैनिकों और घुसपैचियों को मूँ तोर जवाब देने में जुटे भारते जाबाजों के सामने कई तरह की मुश्किले थी लेकिन बावजूद इसके भारते जवानों ने हार नहीं माने और अपने साहस का परीचे देते हुए युद लड़कर दुश्मन को ख़देड दिया वही करगिल में भारत और पाकिस्तान के 24 लड़ाई में भारते सेना के जजबे के सामने आखिरकार पाकिस्तानी सैनिकों ने गुटने टेक ही दिये कहा जाता है कि जमीन से 18,000 फिट की उचाई पर हुआ कारगिल का ये युद तकरीबन दो महीने तक चला जिसमें 527 वीर सेनिकों की शहादत देश को देनी पड़ी 27 वी 1300 से ज्यादा सेनिक इस जंग में खायल हो गए थे भारते सेनिकों का ये सेनने ऑपरेशन 26 जुलाई यानि आज ही के दिन समाप्त हुआ था और सेना ने जीत का एलान कर दिया था करगिल विजे दिवस की 22 वी वर्ष का हट आज 26 जुलाई 1999 को सेना ने किया था जीत का एलान करगिल युद में 527 सेनिक हुए थे शहीत करगिल युद में 1300 से ज्यादा सेनिक हुए थे घायल पाकिस्तान के 1000 से 1200 सेनिकों की हुई थी मौद करीब दो महिने तक चला था करगिल युद 26 जुलाई को हर साल भारत देश करगिल विजे दिवस मनाता है और आज देश को मिली इस जीत के 22 साल पूरे हो चुके है और इसकी खुशी में देश में जशन का माहोल है लोग देश के उन्शूर वीरों को याद कर रही है जिन्होंने देश के लिए अपनी जान की बाजी लगा दी लेकिन दुश्मनों के गलत मनसूबों को नाकाम कर दिया देश के ऐसे वीर जवानों को हम भी नमत कर दिया ब्यूरो रिपोर्ट नेटवर्ग जो शूरवीर होते हैं सीमा पर डटे रहते हैं और हमेशा यही कहते हैं कि सर कटा सकते हैं लेकिन सर जोका नहीं सकते और यही वज़ा है कि सीमा पर हमेशा अपनी जां की बाजी लगाते हुए अपनी सीमाओं को सुरक्षा करने के लिए कहीं न कहीं वो अपनी जान की बाजी लगा देते हैं और यही वज़ा है कि हम अपने खरों में बैट कर चैन की सास ले पाते हैं आज हम इसी मुद्धे पर चर्चा पर करेंगे और इसी चर्चा में शामल होने के लिए हमारे साथ करनल संत पाल रागव जी भी होंगे उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि 22 साल पहले और आज की भार्टे सेना की बात करें तो कितना अंतर यहां पर आ चुका है और आज का जो खास दिन है होसले अफजाही किस तरह से यहां पर अपने सेना की जवानों के लिए की जा सकते हैं क्योंकि जो सीमा पर डटे हुए है अपने परिवारों को छोड़कर अपने घरबार को छोड़कर सिर्फ हमारी हिर्पाज़त के लिए तो आज उनका दिन है और इतना सिर्फ आज का दिन बलकि उनका हर दिन कही न कहीं मानने होता है क्योंकि वो अपनी जा की बाजी लगा कर हमें सुरक्षत करते हैं तो आज उनी की होसलाव जाए के समर्पित है ये प्रोग्राम और हमार साथ कर्णल संत्पाल रागव जी है संत्पाल जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका नेट्वर्टैन में जी जी आज जिता जी सव प्रथम मैं आपके चैनल के माद्यम से पुरे देश की तरफ से मैं उन्वी रन बांगरों को जो 527 जिनों देश के लिए सर्वोच प्या समर्पित किया मैं आज उनको सभी को नमन करता हूं और उन्वी रन नंकों भी मैं नमन करता हूं नमर्टू यह आप्रेशन आर्मी से आफ विजे आप्रेशन विजे नेवी का और तल्वार एयर फोर्स का सफेज सागर मैं से लेके और चुलाई तक चला और भातिय सेना जो परबल और शच्च्रम है और उसके जवान जैसे उस ऑफिसर्स और पुरा देश ने अजित्ते शौरियां प्राक्रम अदम सांस पुरे विश्च को यह परिचे कराएं यह यूद बहुती भुश्किल कठिल सेकिंड पर और के बार बहुत आधूने चुकी बात करूं तो बहुती कठिल और लंबे समय तक चला और भारत की इस पर विजय हुई राइट सी जिसको अदम सांस शौरिया से और एक बलंद फॉलो दी एक मजबूत इरादे के साथ हमने दुस्मन को सिकस्त दी और दुस्मन को मूतोड जबाब दिया अपनी बीच का वीरता का पर्चम लह रहा है यह एक ड़ट सकल सांसी नेत्र अदम सांस और प्रक्रमी दे चांग बाजो ने एक विजय हासिल की यह और इसकुप अधियास में दर्च हो गया है यह दिन और उसी इतिहास को दहराने का आज का यह दिन है ना सिर्पाज का दिन बल्कि कही ना कहीं ही जू पराकरम है यह शहादत जो दी जाती है शूरवीरों की तरब से वह हमेशा लो अपने वी सेनिकों ने अदिम में साहांस ड्रड संकल ऐसाधारन वीता और कुछल नितजुने गर्भ और गर्व की याद कराता है मैं पूरे विश्ट को सामने कहना चाहता हूं आपके चैनल के बाते हम से कि हमारे देश के रंग बांपूरे और सेनिक और प्रतिक नागरिक गर्व और गर्व देश के लिए सोब परतम रहता है और यह हमारी एक संस्क्रिति का एक बहुत बड़ा हिस्सा है आज मुझे गर्व है उन बहादूर जानबाजों में जिन्होंने जीत का फर्चम नहराया और पड़ोसी देश को एक बहुत बड़ा लेसन दिया जी आज को मात्या मुझे कह रहा हूं जर्ल मुश्रा इस ओप्रेशन की त्यारी के लिए हमारी सीमा में वो तर्स किलोमेटर तक आये थे और जोश बढ़ने आये थे लेकिन उनको एक हमने बूतोर जबाद दिया खुद एक जर्णल लीड कर रहा है उसको हमने अमारे जवानों ने जेशियोस ने और पहादूर अश्रों ने जन अश्रों ने उन्होंने एक बूतोर जबाद दिया इसके अंदर आप चाथ प्रमीर चक्र मिले विक्रम बत्रा कैप्टन पांडे जी संचे सेंग और यादफ जो कि उन्होंने बोलिया खांके उनको जो है एक प्रम दिखाया और अपने टांकेट को लक्ष लिया यह एक अपने आप पे बहुत बड़ी और बिल्कुल ना सर्फ यह आज का दिन पते हासल करने के लिए याद किया जाता है बलकि उन लोगों को उन शूर वीरों को भी याद किया जाता है जिनको आमने इस युद में खोया था क्योंकि एक जवान का जाना ही इतनी बड़ी डामेज हो जाता है इतना बड़ा कही न कही शती हो जाती है कि उसको भरपाना शायद ही मुश्किल हो जी इस युद के अंदर चार औरमी चक दस महावें चक और 49 उननचा जो भी चक्रा और 135 सेनमेडल विजेताओं को दिये गए जी और यह युद एक शार्य पूर्ड युद था जो कि बहुत ही हाइप में लागे हागा हजार से लेके और थारा हजार के आईट तक यह युद र लागे हैं इसके अंदर सारी विश्व दॉताएं थी लेकिन हमारे पुरा देश ने रास्टे ने बड़ोसी देश को एक बहुत बड़ा सबख सिखाया है नंबर एक जो सबख सिखाया था 1971 के अंदर वर्ट के अंदर 93 को हमने Prisoner of War बनाया था यह दूसरा जुद था जिसमे जो उन्होंने बहुत पूरी त्यारी के साथ किया था उसमें भी हमने अपना पर्चम लेराया है हमारा दुश्मन देश कभी एक जाहिर तो अपर पर पाकिस्तान को मूँ तोर जवाब यहां पर दिया जाता है हमारी भारते सिना की तरह से ना 22 साल पहले बलकि आए दिन जि इस तरह की घुसपैट बार-बार इस तरह का कदम जो नापाक मनसुबों को अंजाम देनी की फिराक में रहता है इसके पीछे क्या वज़ा मानते हैं और आकर शे कहां से मिल रही है कि वो इस तरह से इतनी दोहरी नीथी को बार-बार लगाता दोहराता है मैं आपके चैनल के माधियम से बता रहा हूं 1971 के अंदर उन्होंने कन्वेंशनल वार में ये देख लिया कि हम इंडिया को मैच नहीं कर पाएंगे जर्णल जियाउल हट जो उस ताइम डिक्टेटर थे और आर्मी चीफ थे उन्होंने एक पॉलिशी करी कि प्लीज इंडिया भी थाउजन कर्ट्स प्रॉक्सी वार करें इस तरह का युद्ध उन्होंने शुरू किया कश्मीर के अरद लेकिन हमने और हमारी आज की प्रेज कि पाकिस्तान का ये एजेंडा है उनकी आर्मी का आई एस आई और जो गौर्मेंट है उनका भी एजेंडा है कि कश्मीर के अंदर डिस्ट्रिमेंस पैदा करना सो उनका नेरेटिव ये चला रहे है लेकिन हमारी प्रबल सेना और शक्षिल पर्यास उनके नापाक इरादों को कभी हासिल नहीं होने देखें आप देखें अभी बहुत ही कम घटना है जो पूरे देश को मालूं है पहले जब ऑपरेशन होता था जी वहां के कुछ लोग पत्थर बाजी करते थे वो शांती में है और आज कश्मीर में वितास चलता है ये घटना है पाकिस्तान हमेशा रहेगा पाकिस्तान की आमी, ISI और कॉमेंट कश्मीर के इस्टमेंट करने में होता है देख पा रहे हैं जब कश्मीर में कि शांती के साथ जो लोग है अपने जीवन को वियतीत कर रहे हैं जो पत्थर बाजी होती थी जो आवाज को रेस किया जाता था वो नहीं दिखाई देती है वो तस्मीरे नहीं दिखती है यही वो टीज है इमरान खाल की इन बयानों के ज़रिये जी आज पूरे कश्मीर में विकास है जी शांती है आप यूएन के वहां अप्चार कर रहे हैं कोई लेकिन अभी एक नई वीदी निकाली है ट्रोन के द्वारा यह हरकत है करने के और जो उनके आतन की संक्ट रहे हैं उनको भी वह यह ट्रेंड कर रहे हैं लेकिन इसका भी हम मूत और जवाब दे रहे हैं वह अपने नापाग इरादों को हम मैं कभी सफर नहीं हो पाएंगे और आज मुरदेश गर्थ और गौरफ की गाता पर गर्थ मना रहा हैं जी आज़ कश्पीर में शार्ती है जी बिल्कुल लेकिन संतपाल जी जिस तरह से देखा जाए एक तरफ शांती पूर्ण तरीके से कूट नेतिक रास्ते के जरीये कही न कहीं इस पूरे मसले को सुलजाने की कोशिश होती है पाकिस्तान की तरफ से लेकिन दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो आई दिन जिस तरह से गुस्पैट होती है नापाक बंसुवों को अंजाम देनी की कोशिश में रहता है ये पाकिस्तान ऐसे में ये कथनी और करनी में पर को नजर क्यों आता है पाकिस्तान की तरफ से और भाटे सेना की तरफ से मुतोर जवाब दिया जाता है लेकिन अगर उन्हें खुला छोड़ दिया जाए उनको अज़ादी दे जाए कि उनके किलाव कोई ऐसा सक्ट एक्शन लिया जाए त आज हमारा जो पीओ के पाकिस्तान औकोपाइट कश्मीर है जी यह हमारे देश की और गॉर्मिट का और सभी देश वास्यां को उसके पर एक उमीद है और मैं आपके आज कहना चाहता हूं कि हमारी सेना परबर्द और शक्षम है इसको लेने के लिए अगर गॉर्मिट का व वो मिलता है आमी को तो हम पियों को भी ले पाएंगे और इम्रान साथ को बहुत ही डर है उनकी आर्मी को भी डर है उन्होंने हमारी शक्षमता देखी हुई है जी ओपरेशन विजह जो इसके लिए आज आज हमने चैनल पे बुलाया है इसके जड़िये से हमने को मैसेज द बहुत शॉर्ट प्रोडिस पिए और हमने सफलता हासिल की है जी तो यह जो पीयों के है हमारी के अंदर है हमारी सेना शक्षम है इसको लाने के लिए यह पाकिस्तान के गौवर्मेंट इम्रान खान साथ को अंदर से बहुत बड़ा डर है और उनकी गौवर्मेंट को उनकी कि आई एसाई और आमी चीफ को भी डर है कि यह पीयों को भी आउको पाइंट करेंगे यह एजेंडा और हमारे देश के तरह है और गौर्मेंट के अंदर जी संद्पाल जी में आऊंगी हमार सथ खास विमान ग्रूप क्याप्टर डॉक्टर पीए जाज जी भी जुड़ विए जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है नेट्वुक 10 में धनिवाद जी विए जी कारगिल विजे दिवस का आज खास मौका है इतिहास को दौर आने का इतिहास को याद करने का ये दिन उन शूरवीरों को याद करने का उनकी शहादत को याद करने का ये पराकरम पूरा राष्ट्रों उनको नामन कर रहा है इस खास मौके पर आप क्या कहना चाहेंगे और पूरे विश्व को क्या मैसेज देना चाहेंगे जी आपके चैनल से मैं उन सारे वीर जबानों को जिन्होंने अपनी शहादत दे थी 527 और जितने लोग घाया हुए उन सबों को मैं अपना सलाम देता हूं कि उन्होंने देश के लिए वो किया जिसके लिए हम सेना को जॉइन करते हैं और जिस तरह के हमें जो एक सीख मिली थ उस कारगल युद से उन सीखों को अगले आने वाले कुछ बर्सों में इंप्लिमेंट होना चाही था लेकिन वो नहीं हुआ और मैं इस सरकार को अभी मोदीजी सरकार इसको मैं धानिवाद देता हूं कि उन्होंने वो सारे सीख जो थे जो सारे हमें सीख मिले थे उस स्टाफ था थेटर कमांड होना चाहिए यह सब जो सेना के लिए जो जरूरी था यह सारी चीज़ें उस समय में आई थी सेना को किस तरह से मॉटनराइज करना है तीनों आम्स जो हैं उनको किस तरह से मिलके एक युद्व को लड़ना है क्योंकि आपको पता होगा कि जब श तो इसलिए जो सजेशन साइथी जो रेकमेंडेशन साइथी कार्डियों से उन सबों को अभी इंप्लेमेंट किया जा रहा है और किया गया है इसके लिए मैं बहुत-बहुत मधाई देश को कि यह साइची ने कहीं जो सेना के जवान हैं जो अपने घर-परिवार को पीछे चोड़कर सिर्फ देश हित में अपनी योगदान अपनी भागिदारी को निबाते हैं उनकी होसला अफजाए भी इसके लिए कहीं न कहीं जरूरी हो जाती है इन तमाम माद्यमों के जरिए बिलकुल सही कहा आपने देखिए जो जवान वहां पे है उसकी तो जो मुराल है क तो कहते हैं कि हम इसी के लिए ट्रेन के गए हैं अब हम दुश्मनों के दांत को खटे करेंगे चाहाए जो भी कीमत देना पड़े तो इसलिए जवानों की शहादत जो है वो कभी विरतनी आती है वो देश के हमिशा काम आती है लेकिन जो हमारी जो लीडर्शिप है पॉलि लेकिन उन्हों कुछ नहीं किया हुआ है अभी भी बहुत सारे कुछ ऐसे लोग हैं जिनको कुछ मिलना था सरकार के तरब से कुछ उनको मिलनी थी स्टेट गर्में से इस पर भी आओंगी लेकिन उससे पहले क्योंकि अगर हम थोड़ा पीछे जाए 22 साल पहले की बात करें भारते सैन्र की ताकत में क्या अंतर आपको दिखाए पड़ता है आज किस समय में कितना बदला अभी पिछले साथ आठ साल में इतने सारे विपेंस आम फोर्स के पास में आये हैं कि हम किसी से भी अभी लोहा ले सकते ही एक वो कारिल का समय था जब हमें छोटे से कारिल पर और नहीं था लेकिन आज आज हम चीन को सामने में लेने के लिए तयार हैं चीन पाकिस्तान दोनों साथ साथ आ जाएगा उनके लिए हम अभी त्यार हैं तो इसलिए जितनी इंफ्रास्ट्रक्चर की डिवलप्मेंट हुई पिसले साथ-8 साल में यह यह विस्मरनी है इसको आ तो वो सारी चीज़ें आ गई हैं जिससे हम चीन को उन्हीं के सीमा पर दात खटे कर सकते हैं और इसका एक एक इग्जाम्पल आपको यहां पर लदाट दिया जाता है गुस्पैट करने की कोशिश होती है और यह वज़ा यहां पर देखा जाए जिस तरह से नापाक इराद वी करते हैं जिसमें वो काम्याबी होते हैं संत्पाल जी आप कितना इतपाक रखतें विए घाज की कि लिए के प्रलाग और जी सुप्रेमन कमेटी बनाई गई थी और रिक्मेंडेशन दी थी उन्हों है हमारी सेना में आंस एक्विप्मेंट मॉडनाइजेशन एर फोर्स का नेवी का काफी चेचिस आया है एज प्रोफाइन भी कमांडिक ऑफसर की गम है काफी बार एक्विप्मेंट और लेडर्शिप में भी काफी चेंजेशन आये है और आदूदे की करद भी काफी हुआ है जॉइंटनेस भी काफी हुई है तो काफी स्ट्रक्शन हो चुकी है माफी चाहूंगी बीच में आपको रोक रही हूं लेकिन हम चाहेंगे कि इस खास मौपर उन्चूर वीरों को और साथी पूरे विश्व को आप क्या मैसेज देना चाहते हैं इस खास दिन पर संपार जी हम विश्व में शांती चाहते हैं और इंडिया ने जहां पर ट्रॉबल स्पॉर्ट्स हैं इंडिया पीस किपिंग फोर्स बेजी हैं और शांती सापित किया है रहां और हमारा हमारी कौर्मेंट एक पीस का मैसेज देना चाहती है शांती पुरण और विकास में भरसा रखती है उसके साथ में बड़ोसी देजों को भी यह मैसेज देना चाहता हूं जी अगर कोई नापार्थ हरकत की है तो उसका बहुत खामियाज़ा पुफत ना पड़े और आपने गल्वन में देखा सु बिल्कुल वीन जी अब आखरी में मैं आपके पास आना चाहूंगी और आपस भी एक मैसेज लेना चाहेंगे चोटा सा लेकिन साथ ही जिस तरह से आपने का कि सेना जो है वो बहतरी की और बढ़ी है आज सक्षम है हर तरीके से आपकी नजर में और क्या लगता है कि बहतर अर्से से कह रहे हैं कि सेना को मॉर्टनराइज करो देखिए चीन के साथ में पाकिस्तान के पास में जो साथ में जो पहाड़ी हिस्से हैं उन पे लड़ने के जो छमता होनी चाहिए वो एक मॉन्टेन स्ट्राइक फोर्स में होती है और उसके लिए आम फोसे दशकों से कह वह मोधी सरकार ने भी दिया हुआ है तो एक मॉन्टें स्ट्राइक फोर्स अरड़ी हो चुका है एक और अभी बनने वाला है सेना को जो साध्यों समान चाहिए वो चीज सारे मिल रहे हैं सेना के मनोबल को बढ़ाने के लिए जितने चीज़ें चाहिए वो सारी चीज ली बहुत बढ़ जाता है कि उन पर भी सरकार परमाए ताकि जो आगे है सेना उसकी ताकत पड़े और अवसला अवजाई होती रहे लेकिन देश के दुश्मनों को क्या मैसेज देना चाहते है आप चोटा सा मैसेज हम चाहेंगे कि आप संशित पर बताए देश के सेना को हमार चाहिए वही चीज काफी है हमारे सारे वीर जनों को हमारा सलाम सिना की तरफ से बिलकुल संपाल जी और हमारे सब वीए जहां जी जुड़े थे बहुत बहुत शुक्रिया आपका जुड़ने के लिए इतना कीमती वक्त देने के लिए आपको भी बहुत बहुत शुपकामन विजे दिवस की तो विल्कुल जाहिर तोर पर इस विजे दिवस के मौके पर एक बार पर से ना ये चेता देना चाहते है कि देश के दुश्मनों जाग जाओ अगर आपने देश के प्रती कोई भी गलत आख उठाई तो उसका मूह तोड जवाब दिया जाएगा इसी के साथ सत्ता के टेंप्रेचर में बस अतना ही आगे विजारी खबरों का सिल्सला आप देखते रही नेटवर्क 10 जैहिंट झाल आप जाओ जाओजर आफ देखते रही नेटवर्क 10 जैहिंट